Everyone, welcome back to the achiever zone. तो आज की क्लास के लिए आप लोग रेडी हैं? आज की क्लास जो अपनी होने वाली है, ये होने वाली है प्राइस और quantity पर बेस्ड। percentage के ऐसे क्वेश्चन जो प्राइस और quantity पर बेस्ड होते हैं, और इनका जो तरीका आपको बताऊंगा बहुत ही सॉलिड तरीका है, अच्छे से समझिएगा। Basic one by one step, और क्लास के एंड तक आप इन क्वेश्चंस को बिना पेन का यूज़ करे भी कर पाओगे। क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो जान लीजिए। यहाँ आप सीखने वाले हैं सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स प्राइस और quantity के चेंज पर बेस्ड, जो भी आपके क्वेश्चंस आते हैं उस पर बेस्ड क्वेश्चंस भी करेंगे, और हमेशा के तरीके क्वेश्चन को आप साथ-साथ सॉल्व करेंगे। वीडियो पॉज कर लीजिएगा और फिर अपना सॉल्यूशन देखिए कितना टाइम लग रहा है और कितना टाइम एक्चुअल लगना चाहिए। ठीक, बहुत मजा आने वाला है इस वीडियो पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पेन पेपर लेकर तैयार रह जाइए, हर क्वेश्चन को रियल टाइम पे सॉल्व करना है और वीडियो के एंड पे आप क्वेश्चन को बिना पेन के भी सॉल्व कर पाएंगे, बस प्रैक्टिस की नीड है आपको। ठीक है, तो बहुत अच्छे से समझेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोला गया आप लोगों से। यहाँ पे क्वेश्चन पे आपसे ये कहा जाता है कि, अ, जस्ट वन मिनट, क्वेश्चन में आपसे ये कहते हैं कि when price of tea reduced by ten percent then a person can buy six point two K G more tea in eight hundred thirty seven rupee, then find out new and old price of tea per K G. आपसे बोला गया कोई एक पर्सन है वो चाय लेने जाता है, तो जब टी के प्राइस में कुछ कमी होती है, कितना कमी होती है, टेन परसेंट की, तो भाई जो भी प्राइस चल रहा था टी का उस पर टेन परसेंट का यहाँ पे कमी हो जाती है। तो होता क्या है कि जो पर्सन है वो सिक्स पॉइंट टू के जी ज़्यादा एक्स्ट्रा ले पाता है वहाँ पर चाय, कितने में, एट थर्टी सेवन पे। इसका मतलब क्या होता है भाई कि वो पहले भी एट थर्टी सेवन रुपी लेके जाता था और अभी भी वो एट थर्टी सेवन ही लेके जाता है। प्राइस क्या हुआ है, कम हुआ। कितना कम हुआ, टेन परसेंट। तो कुछ पैसा उसके पास बच जा रहा होगा ना। अभी जो पैसा बच रहा है ना, पर्सन ने ये पैसा वापस नहीं लिया। उसने कहा कि भाई जो पैसा है तो होता है हाथों का मैल, तो एक काम करो ये पैसा आप ही रखो और मुझे यहाँ पर आप कुछ चाय एक्स्ट्रा दे दीजिए। तो जब एक्स्ट्रा चाय उसने मांगी तो हुआ क्या, उसको कितनी एक्स्ट्रा मिल गई, सिक्स पॉइंट टू के जी। अब ये जो सिक्स पॉइंट टू के जी एक्स्ट्रा मिली है किसी एक पर्टिकुलर रेट पे मिली होगी जो प्रेजेंट पे चल रहा होगा। रीज़न भाई जो भी आपको ट्रांजैक्शन करते हो, जो भी चीज़ें होती हैं वो प्रेजेंट रेट पे होती है ना, कभी भी पास्ट रेट पर नहीं होती। तो प्रेजेंट पे जो रेट चल रहा होगा उसकी बात करी गई है। दो जब आपसे कहता है कि न्यू प्राइस तो ये प्रेजेंट प्राइस है, और जब आपसे कहता है कि ओल्ड प्राइस तो ये आपका बाद का प्राइस है। ओल्ड प्राइस मतलब जो प्रेजेंट अभी जो तुरंत चल रहा है, और ओल्ड मतलब वो प्राइस जो पहले रहा था। यानी कि यहाँ बात करें तो रिडक्शन के पहले कुछ ज़्यादा रहा होगा वो प्राइस। ठीक है, क्या हो सकता है यहाँ पर, जस्ट एक मिनट रुकिएगा, इतना साइज ओके, इतना सफिशिएंट है। चलिए देखते हैं। अब खुद समझिए, यहाँ पर आपसे बोला गया वो कितना रुपए लेके जा रहा था, एट हंड्रेड थर्टी सेवन रुपी लेके जा रहा था ना। अब अगर इस पर टेन परसेंट का रिडक्शन हो जाता है तो खुद समझिए एट हंड्रेड थर्टी सेवन पे अगर टेन परसेंट का रिडक्शन होता है तो आपके पास कितना रुपए बच जाएगा, एटी थ्री पॉइंट सेवन रुपी आपके पास बच जा रहे होंगे। तो पर्सन ने यही एटी थ्री पॉइंट सेवन रुपी नहीं लिए, इस पर्सन ने कहा कि ये भाई आप अपने पास रखो और इसमें मुझे कुछ चाय एक्स्ट्रा दे दो। तो कितना एक्स्ट्रा टी इसको दी गई है, सिक्स पॉइंट टू के जी टी एक्स्ट्रा दी गई है, ये भाई सेलर ने एक्स्ट्रा दे दी। और आपको ये भी पता है कि ये जो चाय इसको दी गई ये दी गई होगी नए रेट पे। क्या ये बात क्लियर है? और अगर 6.2 केजी का रेट पता है कि 83.7 है, भाई जितना बचा उतना ही तो आपने लिया होगा। तो अगर 6.2 केजी का रेट पता है 83.7, तो आप 1 केजी निकाल सकते हैं डिवाइड करके। 1 केजी आ गया तो नया रेट तो आपके सामने आ गया, राइट। देखिए सॉल्यूशन देख लीजिए इस चीज़ का, नया रेट आपके पास आ गया, कितना आ जाएगा आपके पास 13.5, ठीक है। तो क्या बोला आपसे, कहा कि कितना लेके हम लोग गए थे 837, 10% कम हुआ है, 83.7 बचा, जिसमें 6.2 केजी एक्स्ट्रा ले आए। और ये जो 6.2 केजी एक्स्ट्रा लाए हैं ये डियर लाए होंगे नए प्राइस पे, ठीक है, इसको नए प्राइस पे लाए होंगे। अब आपसे कहा गया कि जो नया प्राइस है 6.2 केजी के लिए ये किसके इक्वल है, 83.7 के ना। देख लो भाई ध्यान से देख लो, जो 6.2 केजी का नया प्राइस होता है ये किसके इक्वल होता है, 83.7 के। तो अगर हम नया प्राइस ये पूछें कि अभी कितना है पर केजी, तो भाई 1 केजी के लिए डिवाइड कर दीजिए, डिवाइड करेंगे 13.5 आ जाएगा। कैलकुलेशन इतनी पॉसिबल है करना। अब आपसे पूछा गया भाई बताइए पुराना प्राइस क्या रहा होगा, पुराना प्राइस, तो खुद जरा बताइएगा पुराना प्राइस क्या रहा होगा, ज़्यादा रहा होगा या कम रहा होगा। पुराना प्राइस ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा रहा होगा, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी 10% कम होने के बाद ही आया 13.5। जिन्हें टेबल पता है उनको इस चीज़ को डायरेक्टली समझ में आ गया होगा कि भाई पुराने की बात करें तो वो रहा होगा 100, 10 की रिडक्शन तो हो गया 90। जिनको रेशियो समझना है वो 10 से 9 समझ सकते हैं, ये सारी चीज़ें बेसिक्स हैं, आप ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। और जैसे ही ऐसा हो गया तो आपने कहा कि ये तो आ गया पुराना प्राइस, पुराना प्राइस तो खत्म हो गया ना, 13.5 ओल्ड प्राइस खत्म। नए प्राइस की अगर सॉरी <laughs> ये 13.5 आपका नया प्राइस है, प्रेजेंट पे चल रहा है। पुराने की बात करें तो पुराना प्राइस ज़्यादा रहा होगा, और वो ज़्यादा प्राइस कैसे निकालोगे, बहुत सिंपल प्रोसेस। आप सिंपल सा एक काम करें, देखें इधर पुराने की जब बात आती है तो हमने कहा कि भाई नया तो 13.5 निकाल लिया है, पुराना जो रहा होगा उसको हम 100 ले लेते हैं, या फ्रैक्शन पे चाहो तो आप उसको 10 ले सकते हो, रेशियो से चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। आपने कहा कि पुराना प्राइस क्या ले लिया 100%, अब अगर इसमें 10% का डिडक्शन होता है तो नया प्राइस 90 होगा, होगा ना। अब क्वेश्चन ने कहा है जो 90 है इसकी वैल्यू किसके इक्वल है, 13.5 के, ठीक है। जो 90% है उसकी वैल्यू कितनी, 13.5 के। अगर आप इसको देख पाते हैं तो ये कितना 1.5 से मल्टीप्लाई हुआ है, यहाँ पर देख लो 1.5 से मल्टीप्लाई हुआ है, सॉरी 1.5 भी नहीं 0.15, ठीक है। 15 का टेबल आता है तो आपको दिखाई दे रहा है 15 नाइन वन थर्टी फाइव। तो 100% की वैल्यू पूछी गई है, यहाँ पर भी क्या करो मल्टीप्लाई करा दो और इसका आंसर क्या आ जाएगा 15। तो टेबल आता डायरेक्टली दिख जाएगा, अदरवाइज आप ये यूनिटरी मेथड लगा सकते हो, इसको मत लगाना, टाइम वेस्ट ही होता है, राइट। इसी जगह पर आप लोग क्या कर सकते थे, ओल्ड प्राइस निकालने के लिए रूल ऑफ फ्रैक्शन को भी निकाल सकते थे। अक्सर इस पर क्या होता है बता दूं आपको, स्टूडेंट इसी बात पे कंफ्यूज होते हैं कि सर ये जो आपने ओल्ड निकाला ये समझ में नहीं आया। तो बहुत ईजी है, भाई पुराना ज़्यादा था, नया कम होगा, कम वाला 90, 90 इक्वल्स कितने के, 13.5 के, सो 1 की वैल्यू दिख गई और 1 की वैल्यू दिख गई तो 100 भी आ गया। टेबल्स दिख गए या आपने डायरेक्टली रिलेशन देख लिया तो वो आप और जल्दी कर लेंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो बहुत ही ईजी पार्ट है ये यूनिटरी मेथड से था। अब इसको देख लीजिए जरा रूल ऑफ फ्रैक्शन से। रूल ऑफ फ्रैक्शन के थ्रू अगर हम बात करें तो आपको पता है कि जो 13.5 है ये 10% रिडक्शन के बाद प्राइस मिला है ना, जो 13.5 मिला है 10% रिडक्शन के बाद मिला है। तो अगर हम बात करें कि 10% का रिडक्शन हुआ है तो फ्रैक्शन अपने पास कौन-कौन सी बनती हैं, 10% का रिडक्शन मतलब आपके पास बनता है 90%, तो एक फ्रैक्शन तो बन गई 90 अपॉन हंड्रेड और एक फ्रैक्शन इसका रिवर्स बन जाएगी यानी कि हो जाएगी 100 अपॉन 90। अब जरा ये देखें यहाँ पर कि ये जो वैल्यू आई है 13.5 ये रिडक्शन के बाद आई है ना, और जो ओल्ड वैल्यू रही होगी वो वैल्यू क्या रही होगी, ग्रेटर रही होगी इससे। तो ग्रेटर रही होगी तो हम इसे ग्रेटर फ्रैक्शन यानी कि हंड्रेड अपॉन नाइन्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन बाई नाइन से सॉल्व करते ही जैसे ही मल्टीप्लाई कराएंगे आंसर मिल जाएगा फिफ्टीन रुपी पर के जी। तो आप इससे भी कर सकते थे, ये और आसान कर देता है क्वेश्चन को, राइट। समझ गए इस चीज़ को। तो नया और पुराना प्राइस बहुत आसानी से आप लोग यहाँ पर निकाल सकते हैं। यही पूछेगा, या तो नया पूछेगा या पुराना पूछेगा, यूजुअली एक ही प्राइस पूछता है और कुछ भी पूछा जा सकता है। समझ गए होंगे ना अच्छे से, देख ले, कोई डाउट नहीं होना चाहिए भाई। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। देखिए एक और क्वेश्चन, इसको आप लोग करके देखें, तरीका वही है। आपसे क्या बोला गया यहाँ पर, आपसे कहता है कि if price of a pen decreases by 20%, एक पेन के प्राइस पे क्या होता है 20% का रिडक्शन होता है, 20 का रिडक्शन होता है, then a man can buy 10 more pen for rupee hundred. जब पेन के प्राइस में 20% का रिडक्शन होता है तो एक व्यक्ति 10 पेन और खरीद पाता है कितने में, 100 रुपए में। Then what is the new price. देखिए न्यू प्राइस निकालना तो बहुत ईजी होता है। 100 रुपी थे ना अपने पास, 100 खर्च कर रहे थे, रिडक्शन कितने का हुआ, 20% का, तो 100 का 20% की कमी हो गई होगी, तो कितने रुपए अपने पास बचे, ये देखिए टॉप कॉर्नर पे लिख दे रहा हूँ, 20 रुपए अपने पास बच गए कि नहीं बच गए, 20 रुपए अपने पास बच गए। अब ये जो 20 रुपए बचे इसी पर पर्सन ने क्या किया, 10 पेन एक्स्ट्रा लिए हैं, तो जो 10 पेन एक्स्ट्रा लिए पर्सन ने 20 रुपए पर, ये नए पे लिए होंगे या पुराने पे, ऑब्वियस सी बात है नए पे। तो 10 की कॉस्ट अगर 20 के बराबर है तो एक की कॉस्ट कितना हो जाएगी, 2 रुपए। तो प्रत्येक कलम की नई कीमत क्या है, 2 रुपए है। अगर आपसे पुरानी कीमत पूछी जाए तो भी आप निकाल सकते हैं, वो भी निकालना पॉसिबल है। कैसे भाई, पुराने के लिए वापस फ्रैक्शन पे लाता हूँ, 10% की कमी। अब देख लें, अ, इसको क्या करें, थोड़ी जगह चाहिए यार अपने को, चलो, अ, इधर लिख लेता है थोड़ी सी जगह। देखें आपसे क्या बोला गया था, अ, 10% की कमी, तो दो फ्रैक्शन बनते हैं ना अपने, 20 की कमी सॉरी, तो दो फ्रैक्शन बनते हैं, 80% मीन्स फोर बाई फाइव और दूसरा क्या बनता है फाइव बाई फोर। अगर एक का नया कॉस्ट कितना आ गया 2 रुपये, तो आपसे अगर पुराना कॉस्ट पूछते हैं तो पुराना कॉस्ट क्या आ जाएगा, 2 इंटू ज़्यादा रहा होगा या कम, ज़्यादा ही रहा होगा, तो फाइव बाई फोर। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये भी आपके पास आंसर आ जाएगा 2.5 आ जाएगा। क्लियर है ना, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है। तो भाई इस तरीके से आप क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। आंसर इसका समझ में आ गया। अब क्या करते हैं, और देखते हैं भाई क्या हो सकता है, ठीक। तो ये सॉल्यूशन तो आपको क्लियर कर दिया, बहुत ईजी था। अब यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। Price of sugar is reduced by ten percent, easy question है ये भी। Price of sugar is reduced by ten percent, twenty percent, चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की कमी होती है। अब बीस परसेंट की कमी होती है तो क्या बोला गया यहाँ पर कि a person can buy, person buy can buy five hundred gram means half K G more sugar for rupee thirty six, छत्तीस रुपये में पाँच सौ ग्राम चीनी अधिक खरीद पाता है। Then the original price, original price का मतलब क्या हुआ, पुराना प्राइस पूछा गया है। ओरिजिनल प्राइस समझ ले, रूल ऑफ फ्रैक्शन भी वहाँ पर लगना होता है। बीस परसेंट की कमी होती है ना, बीस परसेंट किसका, छत्तीस का। अब छत्तीस का बीस परसेंट मतलब क्या हुआ, एक बटे पाँच, तो क्या ये सेवन पॉइंट टू हो जाएगा। देख लो छत्तीस में बीस परसेंट कमी, सेवन पॉइंट टू का रिडक्शन हुआ और उसमें आधा किलो चीनी अधिक खरीद पाते हैं। अगर देखें आधा किलो चीनी का प्राइस कितना है, सेवन पॉइंट टू, आधा किलो चीनी का प्राइस अगर सेवन पॉइंट टू हो गया और मैं कहता हूँ एक किलो का प्राइस क्या होगा तो फोर्टीन पॉइंट फोर। अब कुछ लोग क्या होंगे यहीं पर ये आंसर टिक कर देंगे, गलत हो जाएँगे। ध्यान रखना फोर्टीन पॉइंट फोर लिखा जरूर है लेकिन ये आपका नया प्राइस है। नए प्राइस की अगर हम लोग बात करते हैं तो फोर्टीन पॉइंट फोर है। आपसे क्या पूछा गया, नया प्राइस पूछा गया क्या? नया प्राइस तो नहीं पूछा गया, आपसे यहाँ पर पूछा गया है पुराना प्राइस। तो भाई अभी हम लोग पुराने प्राइस के लिए क्या करेंगे वो समझ ले। पुराने प्राइस के लिए क्या करना है, बहुत सिंपल सा प्रोसेस अपने को अप्लाई करना है, रूल ऑफ फ्रैक्शन लगाना है। देखो कितना हुआ है, ट्वेंटी परसेंट का डिडक्शन हुआ है ना, ट्वेंटी परसेंट का डिडक्शन मतलब कितना हो गया, फोर बाई फाइव हुआ है प्राइस, फोर बाई फाइव हुआ। ओल्ड की बात करें तो कितना हो जाएगा, फाइव बाई फोर। तो जो फोर्टीन पॉइंट फोर आपका आया इसका फाइव बाई फोर कर दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। जैसे ही करेंगे तुरंत के तुरंत आपको आंसर मिल जाएगा। अब इसको ये भी बोल सकते हैं कि वन फोर्थ अपने को यहाँ पर क्या करना है, ऐड कर देना है, राइट। वन फोर्थ अपने को यहाँ पर ऐड कर देना है। और जल्दी से आंसर चेक करके बताएँ कि आप सभी के पास आंसर एटीन आ रहा है। देख लें आंसर एटीन के जी आएगा, एटीन रुपी पर के जी। बहुत सिंपल सा पार्ट है। तो अपने ने आप लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, रूल ऑफ फ्रैक्शन का एप्लीकेशन किया है हम लोगों ने यहाँ पे, रूल ऑफ फ्रैक्शन का यूज़ किया है। देख लें मात्र इतना काम करने के बाद आपको इसका आंसर मिल जाएगा। समझ गए होगे ना इस टाइप के क्वेश्चन ईजी होते हैं, आसानी से आप लोग कर सकते हो। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं। देखें अब अभी तक प्राइस डिक्रीज हो रहा था, प्राइस का इंक्रीज होना भी तो पॉसिबल है ना, प्राइस को इंक्रीज भी तो कर सकते हैं हम लोग। अब क्या होगा भाई समझ लें, फिफ्टी परसेंट का इंक्रीज होता है प्राइस में और चार एक्स, चार अंडे कम मिल पाते हैं चौबीस रुपए में, ठीक है। तो present rate of eggs per dozen, एक बात ध्यान रखिएगा, कई बार लोगों से गलती होती है, पर डजन की यहाँ बात करी गई है, एक दर्जन की बात कर रहे हैं भाई कि एक दर्जन में कितने एक्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। क्या बोला गया, चौबीस रुपए हैं। और इस पर क्या होता है, इंक्रीज पचास परसेंट का। तो अब की बार क्या होगा, पैसे हमारे पास कम पड़ जा रहे होंगे। तो चौबीस रुपए लेके आते थे, कितने रुपए, पचास परसेंट का इंक्रीज हो गया, तो अपने पास बारह रुपए यहाँ पर क्या हुए, कम पड़ गए। अगर बारह रुपए यहाँ पर कम पड़ गए तो ऐसे केस पर क्या होगा, आप इस बारह रुपए में कितने, चार अंडे यहाँ पर कम खरीद पाएँगे। अब अगर चार अंडे आप कम खरीद पाए बारह रुपए पे, तो एक अंडे का प्राइस कितना है, तीन रुपये आ गया। एक अंडे का प्राइस अगर तीन रुपये आ गया तो present rate of x per dozen, भाई एक अंडे का प्राइस तीन रुपये तो पूरे कितना हो जाएगा, एक दर्जन मतलब बत्तीस, बारह होते हैं, छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। तो निकालना यहाँ पर भी आसान है, कोई भी दिक्कत तो यहाँ पर आपको होने वाली नहीं है। समझ में आ गया होगा ये पार्ट भी। चलिए और देखते हैं भाई, ठीक है, थर्टी सिक्स आ गया प्राइस। अच्छा यहाँ पर आप ओल्ड भी तो निकाल सकते थे, फिफ्टी परसेंट का डिक्रीज हुआ है, बात ध्यान रखिएगा, ओल्ड भी तो आप निकालना पॉसिबल था यहाँ पर। अगर फिफ्टी परसेंट का डिक्रीज हुआ तो कोई चीज़ हाफ हुई है, ओल्ड निकालना है तो क्या करेंगे, देखें अगर कहते हैं आपसे कि भाई ओल्ड प्राइस यहाँ पर निकाल दें, तो आपने क्या किया, फिफ्टी परसेंट का डिक्रीज मतलब चीज़ का प्राइस क्या हो गया हाफ, रिवर्स फ्रैक्शन क्या हो जाएगा टू बाई वन। अब अगर ओल्ड प्राइस आपसे पूछा गया, एक दर्जन की ही बात कर रहे हैं, पर यूनिट का ही प्राइस पूछ सकते हैं, एक दर्जन की अगर बात करें तो थर्टी सिक्स का क्या करें, ग्रेटर फ्रैक्शन जस्ट टू से मल्टीप्लाई करा दें, ये आपका सेवेंटी टू आ जाएगा, ठीक है। तो सारी की सारी चीज़ें जो हैं आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। क्लियर हो गई होगी बात। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और चीज़ें जानते हैं। ये देखें, ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखें क्या है। आपसे यहाँ पर क्या बोला कि भाई बहुत सिंपल सा पार्ट है, आपसे कहता है कि reduction of twenty percent in the price of rice enables a customer to buy twelve point five K G more for rupee eight hundred. इस पे क्या होता है, बीस परसेंट का प्राइस का कमी होती है तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव के जी ये अधिक खरीद पाता है। ओरिजिनल प्राइस राइस पूछा गया पर के जी का, ओरिजिनल प्राइस मतलब ओल्ड प्राइस, ठीक है, ओरिजिनल प्राइस मतलब ओल्ड प्राइस। तो भाई सिंपल सी बात है, आठ सौ रुपये पे बीस परसेंट, तो आठ सौ का कितना हो जाएगा, एक बटे पाँच, एक बटे पाँच हुआ तो कितना रुपया इसके पास बच जाएगा, एक सौ साठ रुपये इसके पास बच गए। इस एक सौ साठ रुपये में इसने कितना, साढ़े बारह किलो खरीदा, एक सौ साठ रुपये में अगर इसने साढ़े बारह खरीदा तो आप एक किलो का प्राइस निकाल सकते हैं, वन सिक्सटी अपॉन कितना, twelve point five means twenty five by two. और अगर वो हो गया ओरिजिनल प्राइस आपसे पूछता है तो ये कितना हो जाएगा, three sixty by twenty five हो जाएगा आपका वन के जी पर। ओरिजिनल प्राइस पूछा गया तो क्या करें आप लोग, उसका ट्वेंटी परसेंट था यानी कि फोर बाई फाइव करके आया था, तो आप इसका फाइव बाई फोर कर दें, आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ मैंने केवल आपको हिंट दिया है, राइट, सॉल्व नहीं किया मैंने, केवल हिंट दिया है। ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है ना, ये होमवर्क का पार्ट है, इसे आप खुद से करेंगे और इसका जो भी आंसर आ रहा है वो आंसर आप क्या करना है, यहाँ पर कमेंट बॉक्स पे आंसर इसका लिखें और मुझे बताएँ कि आंसर इस पे आपने क्या निकाला, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, जितना बता दिया है उतने पे चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी, कोई भी दिक्कत कॉन्सेप्ट समझने पर तो नहीं होगी। बस करना क्या है, रूल ऑफ फ्रैक्शन को याद रखना है, कितना प्राइस में इंक्रीज उसकी वजह से कितना कम खरीद पाए, कितना प्राइस में डिक्रीज और डिक्रीज हुआ तो पैसा बचा तो उस वजह से कितना एक्स्ट्रा खरीद पाए, उससे आप नया प्राइस निकाल सकते हैं। यूनिटरी मेथड बहुत सिंपल, और रूल ऑफ फ्रैक्शन लगा के आप नया पुराना कोई भी प्राइस यहाँ पर निकाल सकते हैं, ठीक है। चीज़ क्लियर है, सारी की सारी बातें समझ में आ गई होंगी, I am very sure. तो अभी आप क्वेश्चन को बिना पेन उठाए भी कर सकते हैं, बस percentage के बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, जो चीज़ें मैंने अलग-अलग बताई हैं कैसे करना चाहिए वो सब के सब कॉन्सेप्ट्स माइंड पे होने चाहिए। नहीं पढ़ा है, पहली बार वीडियो पे आए हो तो percentage की प्लेलिस्ट पे जाइएगा, शुरुआत से पढ़िएगा और आपको सारी चीज़ें वन बाय वन मिल जाएंगी कि कैसे आपको पढ़ाई करनी चाहिए। सारी चीज़ें देखिए और कमेंट बॉक्स पे आंसर जरूर लिखा करें। वीडियो पसंद अगर आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दिया करें, ठीक है। हमारे जो भी सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं, जो भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उन सभी को आप लोग फॉलो कर सकते हैं। हमारा फेसबुक ग्रुप है, फेसबुक का पेज भी है, टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम पे जो चैनल बनता है, और इन सभी चीज़ों को आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। और आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए साथ हमारे बने रहें, लगातार आपको वीडियोस मिलते ही रहेंगे। चलिए मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो पे। बाय।